जब इरान की ये मिसाइल फायर की जाती है तो तस्वीरें ऐसी होती है जब इरान की ये मिसाइल अपने टार्गेट पर गिरती है तो धामा का ऐसा होता है अब यही मिसाइल रूस पहुँचने वाली है और समझ लीजिए कि इस मिसाइल को लेकर बात पक्की हो गई है ये है इरान की फतेव 110 मिसाइल अमेरिका इसकी दहशत जानता है इस्रेल इसका खौफ समझता है और अब इसी मिसाइल के जर्ये पुतिन योगरेन को डराना चाहते हैं रिपोर्ट ये है कि इरान की ये मिसाइल रूस पहुँचने वाली है और ऐसा अक्टूबर में ही हो सकता है फतेव 110 को टेस्ट हुए पूरी दुनिया ने बहुत देखा है अब इसकी असली हमले वाली लॉंचिंग भी दुनिया जल्दी देखेगी ऐसा क्यूं होगा इसकी बारे में वाशिंटन में मौजूद इंस्ट्यूट ओफ स्टडी ओफ वार ने बहुत साफ साफ बात बता दी है 18 अक्टूबर को इरान पर संयोक्त राश्वी की तरफ से लगे मिसाइल और ड्रोन बेचने की पाबंदी खत्म हो रही है और उसके बाद इरान अपनी मिसाइल और ड्रोन खुलम खुला बेच पाएगा अब सवाल है कि आखिर ये कैसे तै हुआ कि ये मिसाइल भूस खरीदेगा तो जवाब है कि 19 सितंबर को भूस के रक्षा मंत्री सरगेई शोईगू ने इरान का दोरा किया था ये दोरा बहुत सीक्रेट रखा गया हलाकि जो तस्वीर सामने आए उसमें ये साफ हो गया कि सरगेई शोईगू इरान की मिसाइल देखने तहरान आए इरान ने उनके सामने अपने एक एक हथियार की डीटेल रखी इसमें ड्रोन भी थे और पलेस्टिक मिसाइल भी ठीक वैसे हथियार जो रूस को ये उक्रेन में लड़ने के लिए चाहिए इरान के एरो स्पेस फोर्स के कमांडर ब्रिगेटियर जनरल आमिर अली हाजी जादे साथ साथ थे और वो बता रहे थे कि रूस को क्या क्या लेना चाहिए किस हथियार से उनकी जरूरत पूरी हो सकती है इसमें सबसे खास रही फत्य वन वन जिरो मिसाइल सरगी शोईगो ने इस मिसाइल को बहुत गोर से देखा उन्हें बताया गया कि ये कितनी खातरनाक और सकीत मिसाइल है और ऐसे हथियार से रूस जेलन्सकी के बड़े बड़े अट्टों को मिट्टी में मिला सकता है सरगी शोईगो इस मिसाइल को देखकर काफी खुश हो अब इससे ये बात साफ हो रही है कि 18 तारीक को जब इरान की मिसाइल सेल पर पाबंदी हटे तो इसका सबसे बड़ा फाइदा रूस को ही होगा और सबसे बड़ा नुकसान सिर्फ योक्रेन को नहीं होगा ये बात भी तै फटह 110 मिसाइल को लेकर डर इतना ज़ादा क्यूं है क्यूं है इतना ज़ादा खौफ क्यूं इरान और रूस के दुश्मन बहुत ज़ादा घबराए हुए है इसकी बहुत सी बारीक बाते हैं आपको एक एक करके बताते हैं इंफरमिशन वाल के ज़री आपको समझाने की कोशिश करेंगे कि क्यूं इतना ज़ादा खौफ इस टैक्टिकल शॉर्ट रेंज बैलेस्टिक मिसाइल को लेकर है इरान की ये मिसाइल 300 किलोमेटर की रेंज तक हमला कर सकती है इसकी रेंज 300 किलोमेटर है और 300 किलोमेटर की रेंज में जो भी इसके दारे में आए उसे नेस्त नाबूद कर देगी उसे तबाह कर देती है यानि कि short range missile जरूर है यह, short range missile होने के नाते कम दूरी के target पर बहुत बड़ी तबाही मचा सकती है साड़े 3000 किलो बाली इस missile में 500 किलो ग्राम का वारेड है, यह 3000 किलो की missile आप देख रहे हैं यह अपने target के 3 मीटर के दाइरे में गिरती है और एक ballistic missile का इतना जादा सटीक होना यकीन मानिये बहुत बड़ी बात है यह missile Middle East में अमारिका के खत्रे को देखते हुए बनाई गई थी और यही बात है जो पुतन को बहुत जादा इस फते 1110 missile के बारे में पसंद आ गई है यह ना को खदेरने में सक्षम है फते 1100 वाकई बहुत खदरनाक missile है इस missile के नए वर्जन फते 313 इससे पहले अपना practical दिखा चुकी है इसी missile से इरान ने इराक में military base पर हमला किया था यह वही missile है जिससे इरान ने जनरल कासिम सुलिमानी के हत्या का बदला लिया था फते 313 की range फते 110 से जादा है यही वज़े है कि इरान ने इराक में अमेरिका के military base पर यह missile दागी थी इस missile के धमाकों ने 100 से जादा अमेरिकी फौजियों को जैनी रूप से बड़ी चोट पहुचाई थी जिससे traumatic brain injury भी कहते हैं हमले के बारे में दफसील से जानने के लिए पहले देखिए यह missile क्यों खबरों में है अमेरिका से लेकर यूरप तक मीडिया इसी missile की बात कर रहा है इस्रेयल में भी यही missile चर्चा में है पुतिन ने इरान से फटव 110 को लेकर बात पक्की कर ली है यूकरेन की मीडिया और सरकारी सोर्स भी अब इरान के इस missile को लेकर बहुत ज्यादा दैशत में है इरान की ये missile 2002 में तयार की गई थी इसका निर्मान 2002 में हुआ था और तब से इसके कई वर्जन बनाये जा चुके है इसका एडवांस वन वर्जन जो है वो जादा इस्तिमाल किया जाता है इसका आधूनेक और लंबी रेंज वाला वर्जन 313 है इसकी रेंज 500 किलोमेटर से जादा की है यानि कि 500 किलोमेटर के दारे में जो भी इसके टागेट पर आता है वो खत्म तबा हो जाता है और इस missile ने खुद को साबित करके दिखाया भी है योकरेन और एजरेल के इंटलिजन्स रिपोर्ट दाबा कर रही है इसकी रेंज 300 किलोमेटर से जादा है जबसे ये बात इरान के दोश्मनों को बता चली है वो घबराय हुए है जबसे ये बात जैलन्सकी को बता चली है वो बहुत दैशतमे है अब उनकी एकी देमांड है कि किसी भी तरह उप्रेन की फोच को ऐसे एर देफेंस से लेस्की आचाई जो इरान से मिलने वाली ड्रोन और मेसाइल को काउंटर कर सकी सьогоднішній російський обстріл ракетами і дронами तेश प्रिज्वी दो नोविव प्रिबोईव ज उलेक्री को अले देफेंस से लेक्री आचाई जैलन्सकी को ये बात पता चल गई है कि फटेव 1-1-0 मिसाइल को रोकना बहुत मुश्किल है और इसमें Америка भी पूरी तरह फेल साबित रहा है 8 जनवरी 2020 को इरान ने जब इराक में अमेरिका के दो मिलिटरी बेस पर हमला किया ये उसकी सैटलाइट तस्वीरे है इरान ने चुन-चुन कर अमेरिका के अड़ों को तबाह किया था कई हैंगर, कई कमांड कंट्रोल सेंटर पूरी तरह तबाह हो गए थे अमेरिका को हमले की जानकारी तो मिल गई थी इसलिए उसके सैनिक आसपास अंडर्राउंड हो गए थे लेकिन अमेरिका के एर डिफेंस सिस्टम इरान की फत्व 1-1-0 मिसाइल को रोकने में नाकाम रहे थे इरान ने ऐसी करीब 20 मिसाइले दागी थी यह जहां गेरी वहां ऐसे ऐसे गड़े बने और 100 से जादा अमेरिकी सैनिकों को धमाकों से गहरा सदमा पहुँचा था ऐसी ही मेसाइल पावर से पुतिन लैस होना चाहते हैं ताकि वो जैलन्सकी को वो आला सबक सिखाएं जो इरान ने अमेरिका को सिखाया था यह ना सिर्फ जैलन्सकी के लिए खत्रा है बलकि पश्चे मेशिया में एरान और रूस का एक नया तालमेल तयार कर रहे हैं जिसका नुकसान इसराइल और अमेरिका दोनों को होगा अब इरान के तेवर समझने है तो आप दो तज़वीरों को बहुत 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 से देखिएगा इरान ने पहले 19 सितंबर को रूस के रक्षामंत्री सरगेई शोईकू को फटव 110 मिसाइल दिखाई और फिर 22 सितंबर को यही मिसाइल अपने बहुत ही खास परेड में दुनिया को भी दिखाई यह काले रंग वाली मिसाइल फटव 110 को देखाने का मकसद है कि इरान और रूस के दुश्मन काबो में रहें सवाल है कि रूस और इरान साथ आए तो जैलेंस्की क्या करेंगे एर डिफेंस तो ठीक है लेकिन ठक्कर तो बराबर की होनी चाहिए इसलिए जैलेंस्की के ओपरेशन को भी बहुत गोर से समझेगा जैलेंस्की को अब अटकम्स मिसाइल मिलने जा रही है जो हाइमर्ज जैसे लॉंचर से दागी जाती है इसकी रेंज 300 किलोमेटर होती है अमेरिका से लेकर योक्रेन तक तमाम मीडिया और देश की सरकाने अब इसी मिसाइल की बात कर रही है अटकम्स मिसाइल पर अमेरिका ने अभी तक खामोशी बनाय रखी थी लेकिन अब वो ये मिसाइल योक्रेन को भीज रहा है अगर जैलन्सकी को ये मिसाइल मिली तो उनके हमले रूस के अंदर तक होंगे और ये युद्ध का दायरा बढ़ाने वाला बड़ा खत्रा हो सकता है अमेरिका को मालूम है कि जैलन्सकी इरान से सप्लाई किये गए शाहिद 136 के आगे लाचार हो चुके हैं और अगर उन्हें फतेव 110 जैसे मिसाइल मिले तो रूस की फाज कैसे क्यों को रौनते हुए आगे बढ़ जाएगी इससे पहले एरान के शाहिद 136 के इससी आगे तो पर दिखने देखने हो चुके हैं ये वाकई बहुत खतरनाक ड्रोन है, जो अकेले हमला नहीं करता, बलकि एक साथ कई ड्रोन लॉंच किये जाते हैं, या अत्मघाती ड्रोन है, इन्हें इरान का कामिकाजे ड्रोन भी कहा जाता है, जो योकरेन की पोजिशन पर अटाक कर रहे हैं, देखा जाए, तो इरान अटाक होता है, तो आस्मान से तबाही बरसती है, ये इसका ओरिजनल वीडियो है, ब्रोन जब ऐसे गिरता है, तो बचने का कोई तरीका नहीं रहता, ये स्वाम अटाक, यानि एक साथ मधुमक्यों की तरह हमला करते हैं, ये जहां टार्गेट करते हैं, वहीं हमला करते हैं, ऐसे ही हथियारों की सबसे बड़ी प्रयोक शाला बन चुका है योकरें, इरान ऐसे युद में एक नई एंट्री है, और उसके ड्रोन इरान की ड्रोन पावर को पूरी दुनिया में पैचान देला चुके हैं, अब बारी फत्य वन वन जिरो मिसाइल की है, ज तो पुतिन को घजब की पावर देगी, इरान के हथियार मिलने से पुतिन को जबरदस्त फायदा हुआ है, जबकि जैलेंस्की को अब बड़े नुकसान का खत्रा समझ में आ गया है, क्योंकि अब ब्रोन के साथ रूस के पास इरान की मिसाइल भी आने वाली है, पुतिन औ करवित से कुछ की प्याँ, क्युद省 में घान की जेठा कर्यां की माम डूस इरान की अणियर गवित है